दोस्तों कैसे आप लोग? दोस्तों ज्ञान की बातें चलते चलते दो बातें, बहुत छोटी वीडियो है, देख लेना। Gamca medical repeat क्यों होता है, आपको रीटेक के लिए एक हॉस्पिटल क्यों बुलाया जाता है। सपोज आपने आज Gamca medical का टेस्ट देकर आया, आपने कल होकर एक कॉल आता है हॉस्पिटल से कि भाई आपको Gamca medical आकर फिर से रीटेक एक्सरे करना होगा। ज़्यादा करके रीटेक में एक्सरे ही आता है, Chest x ray दोबारा किया जाता है। क्यों होता है, कैसे होता है, इसका रीज़न क्या है, छोटा वीडियो है, बात करेंगे, पूरा देखिए, आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है Gamca medical में क्या क्या चेक होता है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक में ऊपर में आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाकर देख लेना अगर नहीं मालूम है तो। दोस्तों Gamca medical जब आप टेस्ट देकर आते हो, आपकी checkup हो जाती है, उसके बाद एक कॉल आता है। मैक्सिमम लोगों को, ऐसे 50% लोगों के साथ होता है, शायद आपके साथ भी हुआ हो, कि आपको chest x ray रीटेक लेना होगा। It means कि आपको फिर से दोबारा रिपीट करना होगा, Chest x ray repeat करना होगा Gamca medical में। वो इसलिए होता है, इसमें दो बातें हैं। एक टेक्निकल चीज़ें हैं जिसमें मशीन ठीक से रीड नहीं कर पाती है, चेस्ट एक्सरे हुआ, हिल गया, या आपने सांस लेना ठीक से लिया नहीं, या कुछ टेक्निकल इशू हो गया, मशीन का कुछ फॉल्ट हो गया, बिजली चली गई, ऐसा एक कंडीशन होता है। और दूसरा होता है कि कुछ सस्पेक्ट्स आपके चेस्ट के अंदर में डॉक्टर्स को समझ आ रहा है लेकिन उसको फाइंड आउट नहीं कर पा रहा है कि एक्चुअली है क्या, उसको डाउट है कि ये कुछ हो भी सकता है और कुछ नहीं भी हो सकता है। तो ऐसे एक सस्पिशन क्रिएट होता है। इस कंडीशन में कैंडिडेट को बुलाया जाता है कॉल करके कि भाई आपको रीटेक के लिए Gamca medical में फिर से रिपीट होगा आपका चेस्ट एक्सरे, उसका कुछ फी आपको फिर से पे करना पड़ता है। जो भी हॉस्पिटल का चार्जेज है सिर्फ एक्सरे का, आपने जो भी 4000 5000 Gamca medical का दिया उससे किसी तरह की कोई मतलब नहीं है। सिर्फ आपको रीटेक के लिए जो एक्चुअल जो उसका कॉस्ट है वो आपको पे करना होगा और चेस्ट एक्सरे होता है और पास हो जाता है। मैंने जहाँ तक देखा है कि जिसको भी रीटेक के लिए बुलाया है मैक्सिमम लोग पास हो गए हैं, उनका Gamca medical फिट हो गया है। तो ये दो चीज़ें हैं दोस्तों, एक टेक्निकल है, एक फिजिकल है। आपको फिजिकल में जो चेस्ट एक्सरे है उसको डॉक्टर देखेगा, अगर कुछ उसको डाउट्स लगता है तो बुलाता है। लेकिन एक बार में क्यों नहीं होता है भाई? ऐसा होता है कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो एक बार में क्लियर नहीं हो पाती है, क्योंकि दोस्तों आपको मालूम है Gamca medical एक सेंसिटिव मुद्दा होता है, इसमें हर चीज़ को बारीकी से एग्जामिन करके ही आपको फिल्टर करके भेजा जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर भी एक चेस्ट एक्सरे लिया जाएगा, वहाँ पर भी आपका यूरिन और वहाँ पर भी वो Gamca medical नहीं होता है, लेकिन एक Medical checkup होता है, उसमें कोई ऐसा इश्यू ना हो, ठीक है। वैसा अगर इश्यू होता है तो फिर इंडिया में जिस सेंटर से भी अगर आपने Gamca medical कराया होता है उसमें आपके साथ एक क्वेश्चन मार्क होता है उस Medical सेंटर के साथ में कि आपने कैसे पास कर दिया, कैसे फिट कर दिया। इसलिए इन लोगों को अपने लाइसेंस का भी ख्याल है, अपना धंधा भी करना है, अपना बिजनेस भी करना है। और एक और बात हो सकती है पैसा, बहुत सारे हॉस्पिटल में पैसे के लिए भी कर देते हैं, ऐसा मुझे नहीं बोलना चाहिए, लेकिन मैं एक्चुअली ये रियलिटी ऑफ फैक्ट है तो सच बोलने में कोई दिक्कत नहीं है।
तो ऐसा भी होता है, लेकिन ऐसा कम होता है। ऐसा नहीं कि सब हॉस्पिटल करते हैं, लेकिन कम होता है। मैक्सिमम देखा जाता है कि कुछ टेक्निकल इशू आ गया, Gamca medical का रिपोर्ट्स के अंदर में, Gamca medical के कुछ एक्सरे के अंदर में कुछ इश्यूज आ रहे हैं, कुछ सस्पेक्ट्स दिख रहे हैं लेकिन वो फाइंड आउट नहीं हो पा रहा है, डॉक्टर किसी डिसीजन पर नहीं पहुंच पा रहा है कि ये फिट है या अनफिट है या कोई बीमारी है क्या है, तब आपको दोबारा बुलाया जाता है, ठीक है। दूसरी चीज़ें हैं, कुछ टेक्निकल बातें हो गई, जो मशीन की कुछ गड़बड़ी हो गई, एरर आ गया, तो इसमें हो जाता है दोस्तों, हिल जाता है या ठीक से आपने सांस नहीं ली। ये चीज़ मुझे बताना था। I hope ये आपको अच्छा लगा होगा। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बहुत काम की चैनल है आपके लिए, और बेल आइकन को ज़रूर दबाना, ऑल पे कर देना, उस वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों आप अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए।